Now students exercise 8.3 class 8 mathematics comparing quantities में आइए पार्ट डी करते हैं क्वेश्चन नंबर वन का। कह रहा है कि rupees eight thousand for one year at nine percent per annum compounded half yearly. जब भी कंपाउंडेड हाफ ईयरली का क्वेश्चन होता है, मैंने आपको कई बार बताया, कंपाउंडेड हाफ ईयरली का जब भी बच्चों क्वेश्चन होता है, हम क्या करते हैं, हम रेट को हाफ कर देंगे, यानी कि आर की जगह फॉर्मूला में आर बाई टू रखेंगे और एन को हम क्या करेंगे, डबल करेंगे। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ, ठीक। वैसे तो आपका जो अमाउंट का फॉर्मूला होता है, क्योंकि इस क्वेश्चन में अमाउंट और कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है, ठीक है, तो अमाउंट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है P in the bracket one plus R by hundred to the power N, ये तो फॉर्मूला होता है, ठीक। लेकिन इस केस में ये कंपाउंडेड एनुअली, एनुअली जब बोलता है तब हम ये फॉर्मूला लगाते हैं। जब क्या बोलता है, कंपाउंडेड एनुअली। लेकिन अभी उसने क्या बोला, compounded half yearly. Half yearly मतलब एक साल में कितने हाफ ईयर आते हैं, टू, ठीक। तो इसलिए हम क्या करेंगे, क्योंकि ये जो रेट दे रखा है ना क्वेश्चन में, ये तो पर एनम एक साल के लिए रेट है, हमें हर एक छह महीने में ब्याज मिलेगा कंपाउंडेड हाफ ईयरली, यानी कि सिक्स मंथ में एक बार इंटरेस्ट मिलेगा और नेक्स्ट सिक्स मंथ में एक बार फिर से इंटरेस्ट मिलेगा, यानी कि रेट को आपको हाफ करना पड़ेगा, क्योंकि ये तो पूरे साल का रेट है ना, तो हाफ ईयर का रेट कितना हो जाएगा, रेट को टू से डिवाइड कर दोगे, ठीक। इसी तरीके से जो एन की वैल्यू उसको टू से मल्टीप्लाई करोगे, क्यों, क्योंकि यहाँ पर एन ईयर्स में होता था और एक वन ईयर में टू हाफ ईयर होते हैं, तो जितने भी ईयर होंगे उसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें नंबर ऑफ हाफ ईयर्स पता चल जाएंगे, ठीक। यानी कि यहाँ पर जो फॉर्मूला बनेगा आपका, कहाँ पर, जब वो हमसे क्या बोलेगा, जब वो हमसे बोलेगा compounded half yearly, okay. So इसका जो फॉर्मूला बनता है बच्चों वो बनता है कैसे, amount is equals to P in the bracket one plus R की जगह हम क्या करेंगे, आर बाई टू कर देंगे। रेट को अभी भी हाफ ईयरली क्वेश्चन आए, आर को टू से डिवाइड कर लेना, ठीक। तो आर की जगह आर बाई टू रखोगे, अपॉन में हंड्रेड तो है ही है, और पावर में एन को टू से मल्टीप्लाई कर देना, तो एन को टू से मल्टीप्लाई करोगे टू एन बन जाएगा ये, ठीक, ओके। अब यहाँ से आपका फॉर्मूला बनेगा A is equals to P in the bracket, या फिर ये मैं आपको यहाँ बना के दिखा देता हूँ, है ना, यहाँ बना के मैं आपको दिखाता हूँ। सो, हमारे क्वेश्चन में अमाउंट का फॉर्मूला लगेगा P in the bracket one plus, अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, are तो ऐसे ही रहेगा, ठीक, अपॉन में टू आके नीचे मल्टीप्लाई करेगा तो टू इंटू हंड्रेड हो जाएगा टू हंड्रेड, ठीक, और पावर में हो जाएगा टू एन। अब वैल्यू क्या क्या रखेंगे पता है, सुनो ध्यान से, मैं आपको बताता हूँ। फॉर्मूला तो मैंने बना के दिखा दिया, वैल्यू सर कहाँ क्या क्या सेट करेंगे तो वो मैं आपको बताता हूँ। प्रिंसिपल की जगह आप कितना रखोगे, एट थाउजेंड, ठीक, रुपीज़ एट थाउजेंड ये आपका क्या है, प्रिंसिपल है, ठीक, कॉमा भी लगा सकते हो, रुपीज़ एट थाउजेंड, ठीक। और रेट कितना है, आर की वैल्यू, are की जगह हम एट परसेंट रखेंगे, ठीक, एट परसेंट पर एनम है। कुछ बच्चे बोलेंगे सर, सर टू से डिवाइड करके रखोगे क्या आर की वैल्यू को? जी नहीं, फॉर्मूले बनाते टाइम ही मैंने क्या किया है, ये फॉर्मूला बनाते टाइम ही मैंने आर को टू से डिवाइड कर दिया ना ऑटोमेटिकली, देख रहे हो ना, तभी तो यहाँ हंड्रेड की जगह क्या हो गया, नीचे टू हंड्रेड हो गया, ठीक। तो पहले से ही टू से डिवाइड लग चुका है, ठीक।
तो सिंपली आर की जगह आप एट रख दोगे, ठीक। और टू एन, ये चीज़ बड़ी मज़ेदार है, तो एन की वैल्यू कितनी देके रखा है क्वेश्चन में, कह रहा फॉर वन ईयर, यानी कि एन की वैल्यू वन ईयर है, ठीक। तो एन की वैल्यू वन ईयर है, लेकिन ये इस वाले फॉर्मूले के लिए अगर कंपाउंडेड एनुअली बोलता, हमें क्या है कंपाउंडेड हाफ ईयरली बोला तो हम क्या करेंगे, हम टू एन निकालेंगे। टू एन का मतलब टू इंटू एन की जगह कितना रखेंगे, वन, ठीक, यानी कि जो भी ईयर्स दिए तो उसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, two into one, two N की वैल्यू आ जाएगी टू। अब ईयर ना लिख के हम क्या लिखेंगे, two half years, two half years. और बहुत अच्छी सी बात भी है बच्चों, वन ईयर में टू हाफ ईयर ही तो होते हैं भाई, छः महीने और छः महीने, टोटल बारह महीने होते हैं। तो फर्स्ट सिक्स मंथ का time period half period half year हो गया और नेक्स्ट सिक्स मंथ का हाफ ईयर, तो वन ईयर में टू हाफ ईयर ही तो आते हैं, ठीक। तो अब हम यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, तो ए की वैल्यू कैसे निकालेंगे, amount at the end of one year कितना हो जाएगा अमाउंट यहाँ से, amount is equals to P की जगह कितना रखोगे, एट थाउजेंड, ठीक, in the bracket one plus R, R की जगह हम नाइन ही रखेंगे, टेंशन मत लो क्योंकि टू से पहले ही डिवाइड लग चुका है, तो नाइन अपॉन टू हंड्रेड, ठीक, पावर में टू एन, पूरे टू एन की जगह हम क्या रखेंगे टू। कुछ बच्चे कहते हैं सर टू एन की जगह sir two into two four कर दोगे, जी नहीं भाई, पूरे टू एन की वैल्यू कितनी है टू, टू हाफ ईयर्स है ना, तो यहाँ टोटल टाइम पीरियड होता है, कितने हाफ ईयर्स हैं ये होता है two N, two N is the total number of half years, कितने हो गए टू हो गए, ठीक, ये लीजिए, ओके। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से हो जाएगा A is equals to eight thousand, ठीक है, इन द ब्रैकेट वन प्लस, अब मेरी बात ध्यान सुनो कैसे सॉल्व करोगे सर, सर एक काम करो सर, देखो सर आप एक काम करो सर, देखो बहुत आसान तरीके से बताता हूँ, इसको टू इंटू हंड्रेड लिख लो वापस से और पावर में टू है, अब देखो नाइन अपॉइंट टू निकाल लो, जो आ जाएगा उसको हंड्रेड से डिवाइड कर देना, eight thousand in the bracket one plus, ध्यान दें स्टूडेंट्स नाइन अपॉइंट टू कितना होता है फोर पॉइंट फाइव, नहीं पता, पता होना चाहिए, ठीक, नाइन को टू से डिवाइड कर दोगे जितना आंसर आएगा उसको हंड्रेड से डिवाइड कर देना, तो नाइन अपॉइंट टू तो पहले मैंने लिख लिया क्या फोर पॉइंट फाइव अपॉन में हंड्रेड और पावर में क्या है टू है, ठीक। अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, पहले इतना वीडियो पॉज करके कॉपी कर लीजिए, वीडियो पॉज करके बच्चों कॉपी कर लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए जरा क्या आ रहा है यहाँ से, amount is equals to eight thousand in the bracket one plus कितना है four point five by hundred to the power two, four point five by hundred to the power two. Okay students, solve करिए। अब सुनो कैसे सॉल्व करें सर, थोड़ा सा कैलकुलेशन यहाँ पर होगा आपका, यहाँ कोई साइन नहीं मतलब मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई, और ब्रैकेट में वन प्लस अब फोर पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड क्या हो जाएगा बताओ, फोर पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड है तो नीचे टू जीरो है तो ये डेसिमल टू प्लेस लेफ्ट में आएगा, फोर के आगे कुछ नहीं तो जीरो बढ़ा लेंगे और एक और जीरो बढ़ा लेंगे तो ये पॉइंट यहाँ आ जाएगा, ठीक, टू डिजिट छोड़ के लेफ्ट में, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो फोर फाइव आ गया।
ठीक, तो 4.5 अपॉन हंड्रेड कितना हो गया, 0.045 हो गया और पावर में 2। ठीक, नाउ यहाँ से क्या हो जाएगा, 8000 इंटू वन में आप ऐड करोगे 0.05 तो कितना हो जाएगा, 1 प्लस 0.05, 1.045 और पावर में कितना है 2। कुछ लोग नहीं ऐड कर पा रहे होंगे ना, मैं बताता हूँ। 1 को लिखोगे आप 1.000 लिख लो, ठीक, और इसमें ऐड कर, 1 को लिखा 1.000 लिख सकते हैं, और इसमें ऐड करना है क्या 0.045। अब ऐड कर लो, पता चल जाएगा। 5 plus 0 5, 4 plus 0 4, 0 plus 0 0, decimal 1 plus 0 1, कितना आ गया 1.045। ओके, नाउ यहाँ से हो जाएगा 8000 इंटू, अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, इसका क्या मतलब है, इसको उठा के 2 से मल्टीप्लाई मत कर देना, स्क्वायर लगा मतलब इस नंबर को अपने आप से ही 2 टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, यानी कि 1.045 इंटू 1.045। ठीक, अब इसको सॉल्व करोगे, कैसे करोगे सुनो मेरी बात ध्यान से। ये डेसिमल है, इसको हटा दो, नीचे कितने जीरो आ जाएंगे, 1 2 3 डिजिट छोड़ के जीरो, अ, डेसिमल लगाए तो 1 2 3 0 आ जाएंगे, ये, ये 3 0 से 3 0 कैंसिल हो जाएंगे, और यहाँ से आंसर आएगा आपके पास 8, ये 8 हो गया, इंटू में क्या हो गया 1045। ओके, नीचे 1 है इसका कोई मतलब है नहीं, इंटू में क्या है 1.045, ये लो इसको मल्टीप्लाई करना है। ठीक, ओके स्टूडेंट्स, सो इसको मैं आपको मल्टीप्लाई करके दिखाता हूँ। क्या है आपके पास अमाउंट कितना आ रहा है, 8 into one zero four five into one point zero four five, यही है, इसी को सॉल्व करना है, देख लो जाके, 8 into one zero four five into one point zero four five. ठीक, नाउ अब पहले इन दोनों को सॉल्व कर लो, कैसे करोगे, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा के। ठीक, या आप डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत है नहीं। ठीक है, चलो इसको डायरेक्ट ही कर लेते हैं भाई, है ना, ये तो हो ही जाएगा, ये तो हो ही जाएगा डायरेक्ट। ठीक, कर लो, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर जाएगा, एट फोर ज़ा thirty two, thirty two plus four thirty six. ठीक, अलग से ही करके दिखा देता हूँ भाई, 1045 इंटू एट, ओके, एट फाइव ज़ा फोर्टी फोर, एट फोर ज़ा thirty two plus four thirty six, three जाएगा, eight into zero zero, zero plus three is three, eight one ज़ा एट, ये लो 8360। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो गया 8360 और इंटू में क्या है 1.045। कैसे मल्टीप्लाई करोगे, और मैं आपको बताता हूँ कैसे करोगे। 8360 इंटू 1.045 है, यहाँ से पॉइंट हटा दो, 1 2 3, 1 2 3 0 लग जाएगा और 1, ये 0 इससे कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से आ जाएगा 836 इंटू यहाँ हो जाएगा कितना, पॉइंट तो हट चुका है तो 1045 हो गया। ठीक, अपॉन में क्या हो गया 100। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, जो आंसर आ जाएगा उसको 100 से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, वीडियो पॉज करके पहले इतना नोट कर लीजिए, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। वीडियो पॉज कर लीजिए बच्चे। चलो अब देखो, अब हम क्या करेंगे बच्चों, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। सर कैसे करोगे सर? सर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा देंगे सर। ये देखो 836 इंटू वन ज़ीरो फोर फाइव है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो 1045 इंटू eight hundred thirty six. Yes sir. अब यहाँ ब्रैकेट लगा लो इसमें, ठीक, और यहाँ से हो जाएगा आपके पास 1045 इंटू एट थर्टी सिक्स को आप लिख लो 800 और प्लस 30 और प्लस 6। क्या गलत कर दिया बताओ, कुछ गलत करा नहीं? इससे भी आसान करना है ना, इससे भी आसान करो, इससे भी आसान करो। क्या करोगे, 836 को ऐसे ही रहने दो, इंटू में इसको आप क्या लिख लोगे, 1045 को आप लिख लो थाउजेंड प्लस फोर्टी फाइव। अब ठीक है, बस सॉल्व कर लो। ये जाके फर्स्ट टर्म में मल्टीप्लाई करेगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा ना, प्रोडक्ट एडिशन, ये एडिशन पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, चैप्टर नंबर 1 में पढ़ाया है, ठीक। सो 836 इंटू थाउजेंड होगा और फिर ये वाला प्लस कॉपी करेंगे, यानी कि ये जाके फर्स्ट टर्म में मल्टीप्लाई करेगा और सेकंड टर्म में भी, ठीक है, और बीच में प्लस हो जाएगा। 836 इंटू में क्या है, 45 है, इंटू में क्या है, 45 है। ओके स्टूडेंट्स, इंटू में 45 है, ठीक। चलो सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से आ जाएगा 836 और ट्रिपल जीरो वन टू थ्री और प्लस 836 इंटू फोर्टी फाइव कर लीजिए, eight three six, eight three six into forty five, ठीक करो। फाइव सिक्स जा थर्टी थ्री, फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस थ्री एटीन, वन, फाइव एट जा forty plus one forty one, okay into में, इंटू में फोर से करो, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, टू, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, वन, फोर एट जा thirty two plus one thirty three. अब ऐड कर दो, देखो जीरो तो यहाँ आ जाएगा जीरो, अब मैं यहीं पे ऐड कर रहा हूँ, ठीक। अरे भाई जगह नहीं है यार, क्या करूँ, रुक जाओ, इसको थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं ताकि आपको दिख जाए, ठीक है। चलो ऐड करो, 0, 8 प्लस फोर ट्वेल्व, वन जाएगा यहाँ पर, तो वन प्लस वन टू और two plus four six, four plus three seven और three, and thirty seven thousand six hundred twenty. ये मल्टीप्लाई करके कितना आ गया, 37,620। अब इन दोनों को ऐड कर दो, ठीक, करो ऐड, कर सकते हो, करो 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 करो, नोट करो, मैं ऐड करके दिखा रहा हूँ, नोट कर लो, कर लिया। चलो अब देखो इन दोनों को ऐड कर रहे हैं, ठीक। तो eight three six double zero नहीं ट्रिपल ज़ीरो है, और इसके साथ ऐड होगा, यहाँ पीछे से नंबर कॉपी करना ज़ीरो फिर टू और फिर सिक्स और फिर सेवन और फिर थ्री, अब ऐड कर दो, zero plus zero zero, two plus zero two, six plus zero six, seven plus six thirteen, one जाएगा, three plus three six plus one seven, okay, और एट कितना आ गया, ये आ गया आपके पास। ऐड करके, ऐड करके कलर में चेंज कर देता हूं भाई, ऐड करके आ गया कितना, एट्टी सेवन, फिर थर्टी सिक्स और फिर टू जीरो, ऐसा कुछ आ गया इन दोनों का ऐड करके, यानी कि इन दोनों की जो मल्टीप्लिकेशन है वो इतनी आ जाएगी, ठीक। तो अब देखो जरा बच्चों ध्यान से, ध्यान से देखिएगा क्या करने जा रहा हूं मैं, ठीक। देखो यहाँ पे बहुत ध्यान से, इज इक्वल्स टू, ध्यान दे बच्चे, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया आपने तो कितना आया, ये नंबर आया, कॉपी कर लो, क्या आया, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन कितनी आ रही है, ये आ रही है eight seven three six two zero, ठीक, अपॉन में क्या है, हंड्रेड है, ठीक। ये वाला ज़ीरो से कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से आएगा eight seven three six two upon में टेन। अब जब अपॉन में टेन है तो डेसिमल पीछे से वन डिजिट छोड़ के यहाँ लगा देंगे सिक्स और टू के बीच में, यानी कि आ जाएगा eighty seven three six point two. अब क्योंकि ये रुपीज़ में आ रहा है आंसर, मैंने आपको कई बार बताया जब भी रुपीज़ में आता है तो पीछे अगर पॉइंट टू या पॉइंट फाइव है तो जीरो अपने मन से आप बढ़ा सकते हो। इसका मतलब क्या होता है, एट्टी सेवन थाउजेंड, सॉरी इसका मतलब होता है eight thousand seven hundred thirty six तो रुपीज़ है और पॉइंट टू जीरो मतलब ट्वेंटी पैसे हैं, ये मतलब है, क्योंकि एक रुपये में सौ पैसे होते हैं, वन रुपीज़ में हंड्रेड पैसे होते हैं, तो ट्वेंटी पैसे हैं, ठीक। तो ये आ गया आपका अमाउंट। ओके स्टूडेंट्स, सो आपका अमाउंट कितना आ गया, amount at the end of one year rupees eight thousand कितना था, rupees eight thousand seven hundred thirty six, eight thousand seven hundred thirty six point two zero, ये तो आपका अमाउंट है। और कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं, कंपाउंड इंटरेस्ट निकालेंगे अमाउंट, कंपाउंड इंटरेस्ट बोलो या इंटरेस्ट बोलो, क्या दिक्कत है भाई, कंपाउंडेड किया है तो ऑब्वियसली कंपाउंड इंटरेस्ट नाम पड़ जाएगा इसका। अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ठीक, compound interest equals to amount minus principal. Amount कितना है, eight seven three six point two zero है, माइनस प्रिंसिपल, प्रिंसिपल कितना दिया था क्वेश्चन में जाके देख लीजिए, प्रिंसिपल था एट थाउजेंड रुपीज़, ये देखिए प्रिंसिपल कितना था, एट थाउजेंड रुपीज़ था, ठीक। सो प्रिंसिपल रखोगे आप कितना, एट थाउजेंड, ठीक, तो यहाँ पे आएगा एट थाउजेंड, सब्ट्रैक्ट करिए आंसर आ जाएगा। चलिए करके दिखाता हूँ मैं आपको, eight thousand seven hundred thirty six point two zero. अब ध्यान दें बच्चे, ध्यान दें, एट थाउजेंड को जब सब्ट्रैक्ट करोगे पता है क्या लिखोगे, लिखोगे एट थाउजेंड ऐसे लिखोगे और फिर पॉइंट जीरो जीरो कर लोगे। भाई एट थाउजेंड को eight thousand point zero zero भी तो लिख सकते हो, माइनस कर लो, जीरो माइनस जीरो जीरो और two minus zero two, decimal के नीचे decimal, six minus zero six, three minus zero three, seven minus zero seven, eight minus eight, कुछ नहीं बचेगा।
Seven hundred thirty six point two zero. तो आ गया कंपाउंड इंटरेस्ट कितना, कंपाउंड इंटरेस्ट आ गया आपके पास कितना, rupees seven hundred thirty six point two zero. Okay students, तो इस तरीके से ये आ गया आपके पास कंपाउंड इंटरेस्ट और ये आ गया आपके पास क्या, अमाउंट, ठीक है ना। तो these two are your final answer, note कर लीजिए।